इस वीडियो में हम देखेंगे कि CraveInvoice Software में Customer Opening बैलेंस किस तरह से मैनेज किया जाता है। CraveInvoice अगर आप पहली बार यूज़ करेंगे तो नेचुरली आपके जितने भी बिल्स होंगे वो आप इसमें फीड नहीं किए होंगे। तो इसमें दो ऑप्शंस है, जितने भी आपके पुराने बिल्स हैं आप वन बाय वन इसमें डेटा एंट्री कर सकते हैं। अगर बिल बहुत ज़्यादा है तो आप उसको as a opening balance system में फीड कर सकते हैं। तो जब भी उस कस्टमर का पेमेंट आएगा उसको आपको adjust करना पड़ेगा। तो अभी हम देखेंगे कि इसमें ओपनिंग बैलेंस किस तरह से ऐड करना है हर एक कस्टमर का। अकाउंटिंग मेनू में जाके हमको Customer Opening का फॉर्म ओपन करना पड़ेगा। इस फॉर्म पे जितने भी कस्टमर्स का हमको ओपनिंग डालना है उनको यहाँ पे ऐड कस्टमर बटन पे क्लिक करके सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे हम कस्टमर का ड्यू अमाउंट फीड कर सकते हैं। ये कस्टमर का ओपनिंग बैलेंस हमने सेट कर दिया है। अभी अगर हम कस्टमर स्टेटमेंट देखेंगे तो उसमें हमको ये बैलेंस दिखाई पड़ेगा। यहाँ पे कस्टमर का बैलेंस अपडेट हो गया है। जब भी हमको इस कस्टमर का पेमेंट आएगा उसको adjust करने के लिए हमको अकाउंटिंग मेनू में जाके बैंक जर्नल ओपन करना पड़ेगा। बैंक जर्नल में जाने के बाद न्यू बटन को प्रेस करना पड़ेगा। यहाँ पे जो कस्टमर का पेमेंट आया है उसको सेलेक्ट करना पड़ेगा। रेफरेंस टाइप में हमको इनवॉइस या टैक्स इनवॉइस दोनों में से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा। क्योंकि हमने सिस्टम में इनवॉइस जनरेट नहीं किया है तो हमको रेफरेंस नंबर में कुछ मिलेगा नहीं यहाँ पे। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन ये है कि आप इसको टाइप कर सकते हैं इनवॉइस नंबर, या आप उसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। यहाँ पे हमको जर्नल टाइप जो है वो रिसीट सेलेक्ट करना पड़ेगा। क्रेडिट अमाउंट में हम जितना भी पेमेंट रिसीव हुआ है वो वो हम यहाँ पे डाल सकते हैं। पेमेंट पार्शियल भी हो सकता है या फुल भी हो सकता है। जो अमाउंट आएगा वो आपको यहाँ पे फीड करना है और सेव कर देना है। इस तरह से हम कस्टमर का पेमेंट ओपनिंग बैलेंस के अगेंस्ट सेट कर दिया है और रिसीव कर दिया है। अभी अगर हम कस्टमर स्टेटमेंट देखेंगे तो उसमें हमको ये अमाउंट अपडेटेड दिखाई पड़ेगा।
जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो अमाउंट हमने अभी रिसीव किया है, यहाँ पे अपडेट हो गया है और बैलेंस उसके हिसाब से adjust हो गया है। इस तरह से आप हर एक कस्टमर का ओपनिंग बैलेंस ऐड करके इस तरह से अमाउंट adjust कर सकते हैं। अगर पेमेंट कैश में रिसीव हुआ है तो आपको बैंक जर्नल की जगह कैश जर्नल यूज़ करना पड़ेगा अकाउंटिंग मेनू में से। CraveInvoice से रिलेटेड और जानकारी पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस देखते रहिए।